पीएम मोदी ने अमेरिका की धरती पर जैसे रखा कदम, वैसे मोदी के नारों से गूंज उठा। पूरा अमेरिका मोदी और अमेरिका मिलकर लिए कुछ ऐसी डिसीजन की पूरा यूरोप हिल गया। यूनाइटेड नेशन में भारत की पावर देख कुर्सी छोड़ भागे। कई मुस्लिम देश दशकों पुराना इतिहास भारत में एक झटके में बदल डाला दोस्तों। जैसा कि हम सबको पता है कि मोदी इस समय अमेरिका पहुँच चुके हैं। मोदी ने जैसे अमेरिका में अपना कदम रखा, वैसे उनका भव्य स्वागत हुआ। जो बाइडन ने मोदी का पूरे गर्मजोशी के साथ स्वागत, बाइडन ने पीएम मोदी का हाथ पकड़कर व्हाइट हाउस के अंदर ले गए। इसके साथ ही दोस्तों, पूरी दुनिया में इस समय हलचल मची हुई है। भारत और अमेरिका के रिश्तों को लेकर जो अभी एक दिन पहले तक कयास लगाए जा रहे थे, लेकिन अब पूरा सिनेरियो बदल चुका है। अमेरिका ने अपनी दोस्ती की ऐसी मिसाल पेश की है कि कयास लगाने वाले देशों के मंसूबों पर पानी फिर गया है। कनाडा, चीन, पाकिस्तान, ईरान और तुर्की जैसे देशों में भूचाल आ गया है। मोदी और अमेरिका की दोस्ती ने इन देशों को ऐसा झटका दिया है जिसके बारे में इन्होंने कभी सोचा भी नहीं था। दरअसल दोस्तों, अमेरिका ने भारत को वह तोहफा दे दिया है जिसका अब तक भारत कई दशकों से इंतजार कर रहा था। यूनाइटेड नेशन में वीटो पावर को लेकर के अमेरिका ने अपनी आखिरी मोहर लगा दी है, जिसके बाद से ही पूरी दुनिया में खलबली मच गई है। और सबसे हैरानी वाली बात तो यह है कि अब चीन के भी सुर बदले हुए दिखाई दे रहे हैं। चीन भारत के आगे पीछे दुम हिलाते हुए दिखाई दे रहा है। शी जिनपिंग के सारे होश ठिकाने आ गए हैं। अभी अभी एक और चौंकाने वाली खबर सामने निकलकर आ रही है, जिसके बाद से चीन में हड़कंप मच गया है और पाकिस्तान की हालत बद से बतर हो चुकी है। इसके अलावा भारत ने कई देशों को कड़ी चुनौती भी दे डाली है। अमेरिका की धरती से पीएम मोदी के स्पीच सुनकर कई देशों के कान खड़े हो गए हैं, तो कई देश थर थर कांपने भी लगे हैं। सबसे हैरानी वाली बात तो यह है कि जो देश भारत के विरोध में अभी तक खड़े हुए थे, लेकिन मोदी की स्पीच ने उनको इस तरह मोह लिया कि वह अब भारत के समर्थन में अपना हाथ खड़ा कर चुके हैं। दरअसल दोस्तों, पीएम मोदी के साथ दुनिया की सबसे बड़ी महाशक्तियों की बैठक देर रात संपन्न हुई और इसके साथ ही भारत ने पाकिस्तान, चीन और कई मुस्लिम देशों को अपने रडार में लेते हुए कई बड़े हम डिसीजन लिए और इस दौरान भारत के साथ ऑस्ट्रेलिया और जापान भी साथ खड़ा रहा। यानी क्वाड देश की मौजूदगी में कई बड़े अहम फैसले लिए गए हैं और चार महाशक्तियों की पावर एक साथ देखकर चीन और पाकिस्तान के तो पैरों तले जमीन खिसक गई है।
तो दोस्तों, किसी तरह से भारत ने मुस्लिम देशों को सबक सिखाया है और चीन को किस तरह की धमकी दे डाली है जिससे उसके होश उड़ गए हैं। तो दोस्तों, पूरी खबर क्या है जानेंगे इस वीडियो में, लेकिन उससे पहले भारत के इस कामयाबी के लिए इस वीडियो पर एक लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, भारत के पीएम नरेंद्र मोदी ने जब से अमेरिका की धरती पर कदम रखा है, उसके बाद से ही एक के बाद एक मोदी ने अपने भाषणों की झड़ी लगा दी है। पूरा अमेरिका मोदी के नारों से गूंज उठा है। और सबसे कमाल की बात तो यह है कि अमेरिका में भारी बारिश होने के बावजूद भी लोगों का मोदी प्रेम इस तरह उम्दा की बारिश की परवाह किए बिना लोग मोदी के स्वागत में रोड पर उतर आए। और इतना ही नहीं, अमेरिका की पार्लियामेंट के सदस्यों ने भी भारत के भव्य स्वागत की तैयारियाँ बड़े जोरों शोरों से कर रखी थीं, जिसको लेकर के खबर अब सामने निकलकर आ चुकी है। वहीं अब इस चीज को लेकर के अब तक किसी को जानकारी नहीं थी कि आखिर भारत अमेरिका किस मकसद से जा रहा है। अमेरिका और भारत के बीच ऐसी कौन सी डील होने जा रही है जो भारत को महाशक्तिशाली बना देगी है। और सबसे हैरानी वाली बात तो यह है कि भारत के वीटो पावर पर इतनी बड़ी मोहर लग जाएगी, किसी को कोई अंदाजा नहीं था। लेकिन अब भारत और अमेरिका के बीच एक बहुत बड़ी डील को लेकर के खबर सामने आ चुकी है। बता दें कि संयुक्त राष्ट्र सभा में भारत के वीटो पावर को लेकर के लगातार लंबे समय से चर्चा चल रही है और इसके साथ ही संयुक्त राष्ट्र सभा में बीते दो दिन पहले से ही भारी हलचल देखी जा रही थी, जिसमें भारत के वीटो पावर को लेकर के दुनिया के एक सौ अंठावन देश की तरफ से समर्थन मिल चुका था। और इसके साथ ही अमेरिका ने अब इस समर्थन को लेकर के जो कहा है, वह सुनने के बाद आप भी खुशी से झूम उठेंगे। क्योंकि बता दें कि अब अमेरिका ने भारत की वीटो पावर को लेकर के अपना फाइनल साइन कर दिया है। अमेरिका के इस फाइनल मोहर के लगते ही अब पूरी तरह से क्लियर हो गया है कि भारत को वीटो पावर मिलने से कोई नहीं रोक सकता और इस खबर के सामने आने के बाद कनाडा के गालों पर करारा तमाचा लगा है, क्योंकि यह वही कनाडा है जो भारत को अमेरिका की कोर्ट में घसीटने की कोशिश में हर संभव लगा हुआ था, लेकिन उसके मंसूबों पर पानी फिर गया है। अमेरिका ने कनाडा को तगड़ा झटका दे दिया है। इसके बाद से चीन ही नहीं, कई मुस्लिम देशों के और बदले हुए दिखाई दे रहे हैं। दरअसल बता दें कि चीन ने खुद कहा है कि भारत और चीन के बीच कोई मतभेद नहीं है और एक बार फिर चीन और भारत भाई भाई वाला सिचुएशन क्रिएट हो गया है। चीन अब भारत की चापलूसी करना शुरू कर चुका है, क्योंकि उसके जहां में अब डर बैठ गया है कि भारत के हां में हां अगर हम नहीं मिलेंगे तो हमारा अस्तित्व ही खत्म हो। और देखा जाए तो जिस तरह से भारत के पीएम नरेंद्र मोदी ने अमेरिका की धरती पर अपनी दहाड़ लगाई है, अपनी भाषण की झड़ी लगा दी है और वह पूरी दुनिया ने सुना और मोदी के भाषण को सुनने के बाद पूरी दुनिया को यह समझ आ गया है कि भारत की ताकत पूरे विश्व में किस कदर से फैल चुकी है। यहाँ तक कि अमेरिका खुद भी भारत के इस भाषण के बाद ताली बजाता हुआ दिखाई दिया। दरअसल पीएम मोदी ने 2000 से ज़्यादा अमेरिकी डेलीगेट्स के साथ अमेरिका के करोड़ों लोगों को संबोधित किया है, जिसके साथ ही तालियाँ की गड़गड़ाहट से पूरा अमेरिका गंज चुका है। इतना ही नहीं, भारत ने दुनिया के तमाम देशों को निशाने आड़े हाथों भी लिया है। वह देश जो अब तक भारत के लिए रोड बनते आए हैं, और इतना ही नहीं, वह देश जो कभी नहीं चाहते थे कि भारत आगे विकास करें, उनको भी भारत ने अपने रडार पर सीधा लिया है। तो वहीं इस पूरे घटनाक्रम के बीच भारत के सबसे करीबी मित्र रूस ने भी भारत को लेकर के बहुत बड़ा बयान दिया है। रूस ने कहा है कि भारत की हर एक कदम काबिले तारीफ़ है। भारत को वीटो पावर मिले इस पर मेरी भी फाइनल मोहर है। भारत और अमेरिका कितना भी नज़दीक आ जाए, लेकिन भारत और हमारा जो रिश्ता है, वह पहले से बना हुआ रिश्ता है। उसे पर कोई दरार नहीं आ सकती है। जिस तरह भारत हमारे लिए हर समय खड़ा रहता है, इस तरह हम भी भारत के सपोर्ट में हमेशा खड़े रहेंगे। इसके साथ ही रूस ने यह भी कहा कि भारत को वीटो पावर मिलने से किसी देश को कोई नुकसान नहीं है, बल्कि फ़ायदा ही होगा, क्योंकि भारत की जो नीति है, वसुदेव कुटुंबकम, उसे हर कोई परिचित है। इसलिए भारत को वीटो पावर मिलना ही चाहिए। और आपको बता दें, कई मुस्लिम राष्ट्रों की हस्ती हो गई है। ईरान, तुर्की जैसे देश जो मुस्लिम बाहुल्य कंट्री है और भारत और पाकिस्तान के बीच हमेशा पाकिस्तान को ही सपोर्ट करते हैं, उन्हें भी भारत ने अपने रडार पर ले लिया है। वह देश भी यह समझ रहे हैं कि भारत की ताकत किस हद तक पहुँच चुकी है दोस्तों। अमेरिकी डेलीगेट्स मीटिंग के दौरान ऑस्ट्रेलिया के पीएम एंथोनी अल्बनीस ने भारत का पक्ष लेते हुए कनाडा को बुरी तरह से लताड़ा है। दरअसल कनाडा खालिस्तानी आतंकी पन्नू को लेकर के जो भारत पर निशाना कनाडा ने सदा था और भारत से अपने रिश्ते संबंधों को खराब करने की कोशिश की थी, उसे पर भी ऑस्ट्रेलिया ने सीधे कनाडा को चुनौती दे दी। ऑस्ट्रेलिया ने कहा कि मैं कनाडा की तरह नहीं कर सकता हूँ और भारत के साथ हमारे संबंध बेहतर है और हम चाहते हैं कि भारत के साथ आगे भी हमारे संबंध ऐसे ही बेहतर बने रहे और भारत के साथ हम अपने कूटनीतिक रिश्तों को हमेशा मज़बूत रखेंगे। हम कनाडा की तरह भारत और अपने बीच के रिश्तों को पूरे दुनिया के सामने उजागर और खराब नहीं कर सकते हैं और यह बात अमेरिका ने भी दोहराई। अब आप समझ सकते हैं कि जो लग रहा था कि अमेरिका कनाडा का सहयोग कर रहा है, लेकिन वह अमेरिका कनाडा को ही बीच में छोड़ करके भारत का हाथ थाम चुका है। दोस्तों, यह तो एक दिन की झलक है। पीएम मोदी अमेरिका में एक दिन और रहेंगे और इस बीच और बड़े डिसीज़न ले जा सकते हैं।
अमेरिका और भारत के बीच कुछ ऐसे गुप्त मीटिंग भी रखी जाएगी और इस मीटिंग के दौरान कौन कौन से डिसीजन ले जाएंगे ये तो बाद में पता चलेगा। इसलिए चीन को डर लग रहा है कि इस मीटिंग के दौरान हमारे खिलाफ कोई डिसीजन ना लिया जाए, इसलिए चीन ने भारत से साफ साफ कह दिया है कि हमें आपसे कोई आपत्ति नहीं है, हमारे संबंध अब बेहतर हो रहे हैं, आगे हम संबंध को और बेहतर करने की कोशिश करेंगे। यानी चीन अपने घुटनों पर आ गया है। भारत के सामने जब चीन की यह हालत हो गई है तो पाकिस्तान की क्या हालत होगी, आप खुद समझ सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान तो चीन के बलबूते उछलता है। वही मालदीव भी सहमा हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि वह भी चिन्ह भक्त है। जब उसका मुखिया ही लोमड़ी बन चुका है तो इन सब की क्या औकात है। बाकी दोस्तों, आपका इस बारे में क्या कहना है comment करके जरूर बताएं और आगे भी ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।